PCS current news में अभी की खबर है, नई पेंशन योजना एनपीएस वात्सल्य लॉन्च। आज यानी 18 सितंबर 2024 को वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने नई पेंशन योजना एनपीएस वात्सल्य लॉन्च की। बता दें कि इस योजना की घोषणा केंद्रीय बजट 2024-25 में की गई थी। NPS Vatsalya Yojana का लॉन्च कार्यक्रम लगभग 75 स्थानों पर आयोजित हुआ है। तो आइए अब जानते हैं NPS Vatsalya Yojana के बारे में। यह एक पेंशन अंशदान योजना यानी Pension Contribution Scheme है। इसका उद्देश्य बच्चों के भविष्य की वित्तीय सुरक्षा सुनिश्चित करना है। इस योजना का संचालन पेंशन फंड विनियामक और विकास प्राधिकरण यानी PFRDA द्वारा किया जाएगा। इसके तहत सभी माता-पिता और अभिभावक अपने 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए एनपीएस वात्सल्य अकाउंट ओपन करा सकते हैं। इस योजना का सब्सक्रिप्शन लेने वाले 18 साल से कम उम्र के बच्चों को परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर अर्थात प्रैन कार्ड मिलेगा। इसमें एक साल में निवेश की न्यूनतम राशि एक हजार रुपये है, जबकि अधिकतम निवेश राशि की कोई लिमिट नहीं है। इसमें खाता खुलवाने के तीन साल बाद आंशिक निकासी भी की जा सकती है। इसके तहत खाता में जमा कुल रकम का 25% हिस्सा निकाल सकेंगे। बता दें कि यह निकासी 18 साल का होने तक सिर्फ तीन बार की जा सकती है। इसके अंतर्गत एनपीएस वात्सल्य अकाउंट को रेगुलर एनपीएस खाते यानी एनपीएस अकाउंट में बदला जा सकता है। बता दें कि वयस्क होने के बाद एनपीएस वात्सल्य खाता बंद भी कराया जा सकता है। तो आइए अंत में नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। NPS Vatsalya Yojana के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इस योजना का संचालन एलआईसी द्वारा किया जाएगा। दूसरा कथन है, इसमें एक साल में निवेश की न्यूनतम राशि एक हजार रुपये है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।